तब साथियो नमस्कार साथ आप लोगों के निगाह में मैं 12-15 दिन के बाद आया हूँ और वैसे तो ये कार्ज करम रखना मेरा उदेश था पर मैं रखता हूँ तब जब मुझे आवसेक्ता महसूस होती है तब सबसे पहले तो आप लोगों को मैं एक बात कहना चाहूंगा प्राचीन रिष्यों ने जो कहा है शरीरम माद्यम खलूह सर्वधर्म साधनम अगर हम इस संसार में जो कुछ भी करना चाहे है ज़ा धर्म जगत में कर्म जगत में उद्योग जगत में जो किसी भी स्टेज में तो इस सरीर को सुरक्षित और स्वस्थ रखना भी हमारा एक जन्म श्रीद अधिकार होता है ठीक है प्रकिर्टी ने मुझे यहाँ एक देह दी है और देह का बनावड़ तो कैसा है क्या बता हूँ आप से सारी दुनिया सारे उद्योग सारे कार खाने इस सरीर के नकल अनुकरन करते रहे गए लेकिन पूरी तरह से इसका अनुकरन नहीं कर पाया है ठीक है आज मैं जिस सब्जेक्ट को रखने के लिए जा रहा हूँ यह भी लगभग आपको आम बीमारी तो मत कहिए लेकिन आधा से अधिक परस्ति सत में लोग इससे परेशान है जिसको हम लोग कहते हैं साधरन भासा आम भासा में पत्री उससे पत्री भी कही होते है इसको दो भाग में पहले बाटिये एक एस्टॉंस और एक टूमर प्रिवाशा एक देशा दोनों का नहीं होता है अब टूमर्स कहते हैं अब उर्द को कहीं चमडे में गांट पड़ जाना भीन बात है और एस्टॉंस कहते हैं केडिनी को अभी तक में जहां तक देखा गया है ब्रेस्ट टूमर अब उर्द ही है पत्री जहां तक आज तक पाई गई है वह एक तो यह गोल्व लाडर में और दुसरा किडिनी में आखिर इसको होने का साधन क्या जरसा इस बात पर हम लोग वीचार करें गया कुछ कारान होता है इसका है हलां कि इसमें गोल माल भी बहुत है कि क्या तो बड़े-बड़े डॉक्टर आपको उप्रेशन का लालेज देके छोमना साल वर्दवाई खिलाएगा च्टी बटी पत्री गल जाती होगी लेकिन बराश्टर नहीं गल था जैसा कि हमने अपने सामने में एक घटना देखी थी वह नेपाल में एक जिलाह सुनसर जिसकी राजभानी नडवा वहाँ एक डॉक्टर है दूवी रोड़े वहीं बेठे बेठे संजोग से वहाँ एक प्रसेंट और एक डॉक्टर आया था इंडिया के ही बोडर किनाड़े किसी गउंसे या डॉक्टर आया था विराटनगर से कहानी क्या थी मैं आपको बता र वाला उस डॉक्टर से मेडिसीन खा रहा था तीन-चार मेना खाके चेक कराया उसकी पथरी सही निकली है उसी गउंका एक प्रसेंट विराटनगर वहुद बढ़े होस्पीटल में गया था जो डॉक्टर वहाँ पचास-जार रुपया लेगा यह पथरी गल जाएग गला किड्नी में पथरी था वहां तो चुरा चको चलाने का साहस किसी को है ने बड़े लोग ट्रंस्प्लांट करा लेता है ऐसा हो सकता है एक तो बेर बेरिस नम का कहावत है बेर बेरिस वेलगरी से नम का यह पथरी की दवाह ठीक है तो उट डॉक्टर इस होमियोप्टर से ल और वहां एरेंज करने वाला लोग जो पहिचा मांगने के लिए वहीं यह कुलू मिली कि हमको तु 3-4 रुपे में इसका इलाज हो गया तो तू क्या करेगा निए चुका उसी को लेकर के वह पैसेंट और उसी पैसेंट के लिए और पैसेंट के लिए बेर बेरिस बेलगरी लेने के लिए डॉक्टर भी आदमी वेजा था यह तीनों एक मिलान हो गया हम लोग दो साथी थे एक सहाब बुलन सारी है वह हम आ रहे थे मधवन से बड़ी हसी लगी उन लोग डॉक्टर की बेजती भी हुई डिमोरलाइज भी हुआ मुह से आवाज नहीं आ रहे थी इत अगर पानी का प्रियोग कम करते हैं पीने के लिए तो मिनेरल का मात्रा बढ़ जाता है जो जाके कि अब सवाल है कि आप पानी कम पीते हैं मिनेरल का मात्रा बढ़ता है किड़नी में एस्टोन बन जाता है एस्टोन बनता किस सीज़ का है दरासा मैं किड़नी का भी एक सरांस आप लोगों का दे रहा हूं थोरी से यह आपके पीठ की हड़ी है बैक साइड में देखा रहा हूँ आपको इसमें कि एक दो तीन चार पॉंच छो साथ छोड़ दीजी इसको आप सर्भाइकल भड़ टिपरा इसको बोलिए अब लोग जो चेक करवाते हैं अल्ट्रासॉंट या इसीजी या अउग्जिकल अउग्जियाल टेमोग्रोफी जो भी टेस्ट करवाते हैं उसमें आप देखे होंगे टी एच सीवी लएच फोर आता है मैं भी इसको इन डिटेल करना हूँ साथ तो आप छोड़ दीजे इस सर्भाइकल भर्टी बड़ा को ये पीच के रीर की हड़ी है अब इसमें कुल 32 होते हैं तो 32 में से साथ आ गया सर्भाइकल भर्टी बड़ा दें और एक दो तीन चार पॉंच छे साथ आठ नो दस ग्यारह और बारह ये हो गया आपको थोरे सिख भर्टी बड़ा भर्टी बड़ा ये बढ़रह हो गया तो ये जो आप देख रहे हैं सर्भाइकल और थोरे सिक भर्टी बड़ा ये रिजन है मिरुदंड की ये हैं मन का गोटी और गोटी के बीच में होता है मसल्स यहाँ भी मजब, मजब, मजब जिस मजब के सारे गोटी पर गोटी बैट करके आपको जुकने में चलने और ले में बैलakatा है इसी गोटी के बीच में मजब होने के करौन तो इसमें है 12 12 में आप दो को छोड़ दीजिए यह 10 जो है यहान लिखिए आप वाया यहां लिखिया आप दाया यह जो कनेक्शन देख रहे हैं है यहीं आपका किडिनी है यह राइट हो गया यह लेप्ट हो गया अब थोरा से गलती बन गया क्या गलती बना तो दाया जो होता है थोरा सा होता तो है एक ही जैसा लेकिन यह आपको इसको यह रड़ी है आपकी पसली है तो यह दस्मा में तो यह जोइंट है और किडिनी का जो होता है आकार आपको इस बारहमी पसली से बाया इस बारहमी पसली के अंदर अदाया एगारहमी पसली के अंदर दाया यह बारहमी पसली के अंदर और यह एगारहमी पसली के अंदर इसलिए कि ठीक इसके उपर में आपको लीभर होता है तो दुनों एक पोजिशन में ने हुआ अब इसके अंदर में देखिए ऐसे बालू जैसे कन बालू जैसे कन इसकी संख्यां 10,000 होती है इसका संख्यां 10,000 इसमें उसको हम लोग बोलते है नंफौनट कि बात आपको कही है पर इसमें से एक नाला इधर छोड़ दीजिए बलटे लेने के लिए तो शरीर के अंदर में जो भी परिवर्वन परिशंचरन तंत्र में बलड के जितने भी सारे गुरूप होते हैं उस सब का सब इसमें आता है और इस दोनों का काम है उसको फर्टिल्याजेशन करके आपके सरीर के लिए उपयोगी सारे तत्वों को फिर वापस भेजना और उस तत्वों को फर्टिल्याज कर देने के बाद जो आपको उसमें अवसिस्ट पदार्थ होता है उसको यहाँ भेजना यह है आपको यूरेनरी बलाडर यह मुत्रासे की थेली तो थेली तक तो यह नली आपको लादी है तो इसका नाम है यूरेटर जो इसके अवसिस्ट पदार्थ को यहाँ तक लाता है अब इस अवसिस्ट पदार्थों में होता क्या-क्या है तो यूडिया आया यूरीक एसीड आया फोस्फेट आया अल्ब्यूमीन आया तमाम क्रेटेनी क्रेटेमाइन आया जो भी इसके अवसिस्ट पदार्थ है वह इस बलाडर में जमा होता है अब मिनराल बढ़ने से या शरीर में किसी डिसकनेक्शन के खयाल में जब इस नेफ सेफ्रोंस ने फ्रस में 60 जाता है थका बांदयता और थका बांदएने के बाद होता है क्या यह एक थोरा सा पस्री का रूप धर्म कर लेता है इससे आपको फिल्य हाल कोई दिक्कत महीं आई होती है लंबर रीजन जब इसमें साथा ठेमेल से बड़ी पथरी हो जाती है तो इसका दर्द आपको पजरे में इसका दर्द आपके पजरे में और वो रेडियेट होकर के सीधा आपके कमर में होता है जिसको हम पथरी का दर्द कहते हैं तो पत्री तो यहां हुआ हो सकता है यहां भी अबुर्द हो सकता है इस नाले में भी हो सकता है इसमें भी हो सकता है यहां से जो आपको नीचे के ओर यही जैसे बलाडर है बलाडर तो यहां तक आके मुत्र यहां से जमा हुआ इसमें और यह जो है आपके पेनिस में मिल जाता है यहां से आपका पैसाब उत्सरजन होता है तो इसको बोलते हैं यूरेथ्रा डिफ्केल्ट इसमें भी आ सकती है पथरी इसमें भी बन सकता है पथरी इसमें भी बन सकता है अब पथरी इसमें भी बन सकता है कमजोरी वही है लेकिन पत्री इस तीन जगह में से कहीं भी बन सकता अब सवाल है कि यहां जो पत्री बनी तो इसका दर्द आपको पद्रे में और कमर में अगर यहां दर्द हो गया इस नली में जब दर्द हो गया तो हुआ क्या तो कभी आपको पिसाब बहुत ज़जदा लगेगा और कभी पिसाब कम लजएगा इसमें पत्री बनने का यह कारण है यह लक्षण है और यहां से यहां से जब यूरीन यह आता है इस बीच में अगर कोई ψस्टर्ग है तो पिर आपको पिसाब में जलन होगा पिसाब में जलन होगा पिसाब में रुकावट होगा पिसाब बुंद बुंद होगा या तो पिसाब रात में हो जाएगा या पिसाब जोड़ से खासिएगा आपको पिसाब आजाएगा या पिसाब आपको चलते चलते चू जाएगा ये तीनों जगह के पथरी का तीन परकार का प्रोब आपने समझा पत्री के लिए अब सवाल है कि दवाई है हमने यह आपको जो कहा विडियो जो मैं बना रहा हूं कि किसी भी डॉक्टर की परहाई जो होती है किताब से होती है किताब को आप इतिहास और अतीत मान लीजिए वो आपको रास्ता देती है चलना आपको पड़ता हम किताब है नहीं चलेगी थिक ठेक चलेंगे आप रास्ता देती है किताब कि तो आप चल करके तो जीवन के यात्रा में यहां आकी अपि रूख है किटाब वहां से अगे नहीं करिए आप सिस्थ था तो आठाइस था उसम लेकिन आप किस क्रियाशन में आ शुकर है किस माहल में आ शुकर अभी अगा गेस्ट्रो इंटेस्टैनल ट्रैक जैसे गैस और कब्ज की बीमारी से आपको भी मालूम होगा कि अधिक परती सत लोग इससे परिशान है लेकिन आज से 25-50 बर्स पूर्व जब देखिएगा तो गरीवी के मारे एक टाइम तो किसी तरह से भात का उपारजन खार लेते थे औ और हमारे यहां बिहार की धरती में कहीं-कहीं एक फसल उगता था इतना इतना बहड़ा वर कि अ MR एकाल्व अक्था थे लेकिन अलवा में एक विशस्ता होती थी किताब वही है लेकिन आज 770 प्रतिसत इस रोग से लोग रसी था क्यों है समय बदला है किताब वहीं है अचा मैं किताब के मर जाता को एक इंच भी कम नहीं करूंगा चुके मेरा भी गुरू वही है पर होता क्या है एक साथ ही है हमारा तो बहुता जी को संस का प्रोब्लेम था थारा दिन वीज दिन पर एक ओडी सेफ लगा देता था तो पिता जी टन टन रहते थे तेकिन आज कल क्या हो गया एक छोटे बचे को एक दिन छोड़े एक दिन डॉक्तर रोडी सेफ लगाता है अब वोडी सेफ नकली हो गया है कि बचा असली हो गया यह समझ में नहीं आता आप विचार कर सकते हैं दवाई दुनिया दवाई की दुनियादारी थी हमारे बैद जरी बुटी दवाई बहुत दिनों से अवसेक्ता परती थी बीमार होते थे दवाई आती थी खाते थे हम स्वस्त होते थे परंतु अभी के महल में आप देख लिए हर घर में छे आदमी हैं तो दो आदमी जरूर उनके सिरहने में कोई ने कोई मेडिसीन दखी हो यह अर्जंट इसलिए हो गया किताब तो आठी सप्यज में है लेकिन हम लोग की जीवन यात्रा है उसमें यह पड़ी नती आई है यही कारण है यह पत्री अरे उस जमाने में अन्हीं मिलता था तो लोग पानी भी पी के प्यास बुझाता था पेट का आग मारता था पर आज कहीं कहीं लोगों मे करने को मिलागा साथ लीटर पानी किसे आदमी पीएगा लेकिन नहीं इस सरी को साथ लीटर परड़े पानी चाहिए तब या किड़नी का एक सरह हो होता रहेगा कि यह फर्टीलाइज करते करते साथ लीटर में साथ लीटर का पैसाब बनायागा प्रूंत वहां होता कि कि अब आये थोड़ा सा अचा इसको आप लोग भूल जाएएगा कि थोरी सीमा हाँ हाँ हम यह आपको कहना चाहे थे कि मेडिसीन के लिए प्रैक्टिशनर गाइड होता है रेपेटरी होता है हरकुछ होता है और हम आपको जिस धरातल पे बोल रहा है है यह प्रैक्टिकल ठैक्टिस के बल पे बोल रहा है त्यूंकि जैसा हम लोगों इडरिल्ट पाईआ है किड़नी के लिए दवाई मैं कर रहा हूं क्यों कर रहा हूं कि मेरे सब्सक्राइबर्स उतने नहीं है जो मुझे चुकलेट खाने को मिले पर यह विडियो जहां-जहां गया है आप सोच सकते हैं मुझाफर पूर की दूरी यहां से यहां से एक राज कुमार नाम का जूबक कॉंस्टेवल है पलसर से मेरे घर तक आगया अभी तक मैं तीन दफ़े आया है आज की घटना है नाम पवन रहा है गौम मरहोडा चपड़ा अब उसको थोड़ी सी मेडिसीन बता दिये तू काने नहीं मैं आपको डेर सो रुपया मै मैं पहले फीस भेजता हूं तब मैं दबाए खड़ी दूँगा लेकिन उसको इसे फॉन्कॉल रिकॉडिंग का यह का नंबर भी दे देंगा उसको के अरे भाया उसी डेर सो रुपय का पहले तो मेडिसीन खड़ीद के खाओ ठीक हो जाना फिर फीस के बिसे में सोचना ओसी मम कैना बीनम इसको रखिए एक नंबर में अब दूसरे में लिखिए थन लेपसी बड़सा लेकिन इसका पावर कभी भी रहेगा ते यह क्यूब क्यूब यह किडिनीक में पत्री की दवाई है यह स्पेसिफिक दवाई है अब आईए यह बाई सैड है तो इसका मदर टिंचर अगर वह सो एमेल पी ले दोनों मिला के दोनों दो सो एमेल नहीं दोनों सो एमेल और इसके साथ और एक मजबूरी क्या है तो एक आजाएगा बर बरीश बेलगरीश आद दूसरा आ जाएगा हैड्रेंजिया इसकी पोटेंसी दोसो या तीस पावर में है और यह क्यू जिरो पावर में इतनी दवाई बाएं साइड के किड्नी के एस्टोन के लिए यह काफी है अब आये हमने आपको किड्नी के विस्टे में कहा और बीमारी दूसरी है लेकिन मेडिसीन सेम यही रहेगा वह क्या रहेगा अगर यह जो है यूरेटर इसमें अगर कहीं कुछ बन गया है तो सबसे तो पहले एक बात गोर किजिए तीन एमेम से कम की पत्री रहेगी तो आपक नहीं चलता आप किसी बिमाराद भी को देखें होंगे वह पैसाब करता है किसी बर्तन में उसमें इटे का तलचट जैसा चुरुन जम जाता वह भी पत्री है लेकिन उसकी आकृति उतनी बड़ी है कि पैसाब के दौरा एक सीट होने में उसको कोई प्रोब्लेम नहीं होता अगर इसमें किसी बिप्रकार का मान्सा अबुर्द है तो इसमें एक ही दवाई मान के चलिए थूजा इसमें अगर मान्सा अबुर्द है तो थूजा अगर इस भाग में अगर कहीं दर्द है तो जकारेंडा यहां अगर दर्द है तो जकारेंडा इसमें अगर कोई दिकत है आपको इसके लिए है पेट्रोसिलम है केंथ्री पेट्रोसिलीनम है केंथ्री है आधी-आधी दवाई है लेकिन अगर यहां से लेकर के यहां तक में अगर पात साल दस साल से नीचे के बच्चों में है तो वहाँ इसकी जरूरी पड़ेगी इसकी जरूरी नहीं पड़ेगी जाकरेंडा की जरूरी पड़ेगी वहां एक सरसा पैरिला और बोरेक्स दस काल से नीचे के बच्चों में अगर ये समस्या आती है तो इसको छोड़ दीजे दीजेगा दीजे ने दीजेगा मत दीजे और इसमें पैसाब की जरूड़ी में ये इसकी जरूड़ी में पड़ीगा बस थूजा सरसा पैरिला बोरेक्स ये इसमें यहां से लेका यहां तक बच्चों के लिए सयाने के लिए नहीं सयाने के लिए यहां आ कि यह आपको दाई किड़नी है इसको हटा दीजिए यहां तक को कि इसको भी हटा दीजिए कि दाएं किड़नी वगर किसी भी परकार का एस्टोन हो चहाँ वह साहे 12 एमेल तक का और साहे 11 एमेल तक का हम लोग एक्जाम किया हैं तीन महिने के अंदर में साहे 4 एमेम का बचा उसके बाद लड़का का नाम है सैलेस घर है उसका मोती बाड़ी ललिया जो अरड़ घाट से दच्छिन पड़ता हो तो तीन महने के बाद अगर चेक कराया तो उसको सारह चारह सारह चारह चार एमेम बचा था लेकिन जिस दिन उसको अगारा साहरे एमेम का था उसको दर्द भी था अभी एक ट्रसेंट और है से बरहडी धंधाब है तो यह मधिपुरा चन्दनी चोक पाएं दोनों के लिए सफिसेंट है इसकी अब स्पेसिफिक मेडिसिन में बता रहा हूं एक सर्शा पैरिला पैरी बिन्था एक्क्वी चीटम जो दवाई लिखता हूं इसके लिए आपको टोकड़ी नहीं बनानी है दुकान नहीं लगाना है बिस एमेल खड़ी दना है पांच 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 पांचों के बीस एमेल अब आईए थोरी सी में करता हूं इसमें किसी भी कोई विकिर नहीं हो इसमें किसी भी प्रकार की गरवड़ी होने के बाद पैसाब में कुछ नो कुछ प्रोब्लेम आजाता है जैसे हमने यहां बोला आपको ऐसा होता है पैसाब में से बलड भी निकलता है पैसाब में से बलड भी निकलता है सफिस्येंट दवाई है दो दवाई याद रखिएगा चीनी नम अगर आपको पिसाब से बलड आ रहा है तो तीन घंटे के अंदर में आप पिसाब के बलड को दोनों दवाई मिलके बदल देगा ठीक है फूर इसी इसमें जलन आ रही है अगर हमने तो कहा पिसाब में बलड आ रहा है तो चीनिनम सल्फर और टेड़ी बिन्थला अगर ठीक इसके वजब पिसाब से पौस भी आता है या अधपचा अनिक का भी फूड पार्टिकल आता है वहां आ जाएगा आपको काम चीमा चीला काली कलोरिकम देखिए यह फूटो आपको जा रहा होगा आया जितनी दवाई आप लोग देख रहे हैं इस दवाई से त्रिक्त होने के लिए कहीं ऐसा होता है कि अपने बिजनेस के परपस से बहुत से डाक्टर बहुत से स्टाइल्स में बहुत से एस्टेंडर भासाओं में आपको इस तरह से विश्वास दिला देगा जो सेक्सेस नहीं है आ हाई भी नहीं दुनों बात है अगर अधी पैसाब में पस्का सिम्टोम आ रहा हो तो सिमाफिला का्ली कलोरिकम पैसाब में अगर बलड आ रहा हो तो चिनी नम-सलफर टेडी बिन थाना थोड़ी सी अगर जलन भी पेसाब में है तो इसमें आप चिवाफिला को मिक्स कर सकते हैं सजनों बस इतनी ही दवाई है दाए सैड के पथरी के लिए चलिए ठीक है अब लेफ्ट टू राइट लेफ्ट तो चला गया आपको बरबड़ी से और हेड्रेंजिया में और राइट में जो आपको किसी परकार का दर्द हो रहा है उस दर्द के लिए किर्फ्या इसको मत भूलेंगे लाइक को पोडियम लेकिन पावर इसका 10M या CM होना चाहिए तीन से चार घंटे के बाद में आपके दाएं साइड के किडिनी के दर्द को ये निपट लेगा दर्द से आप हमने जो उस लड़के का नाम लिया साथ धर्वेंद्र नाम है बरहडी धमधा का तो उसको मेडिसी नमतव दिये कह रहे बबाबा तो एक या दो रोज रूख लो तो बेने होके उपसाब का रिपोर्ट दिया आप दर्द से वह सांत है इसमें कोई सकनी यह तीन और चार घंटे का अंदर में आपको इसके दर्द को लेके बढ़ जाएगा चाहाए किडिनी का दर्द हो चाहाए राइट पार्ट्स में कहीं का भी दर्द हो लाइको पोडि किसी मैं और आपको दे देता हूं वाइक उसकी जरूरी है नहीं लेकिन किडिनी है आप लोग उने डैलेसिस का नम सुना होगा का है तो किडिनी वैसे इतना सामर्थ ग्लैंड्स है दो तो है ही अगर दो में से एक नहीं भी हो तो एक इस लाइफ को लाड ले लेता है जब एक ही किडिनी है किसी का एक को निकलवा दिया है तो एक तो उसके जीवन का लॉट लिये हुआ तो उसको तो एकदम चोवी सो घंटे उस पर सतर करना पड़ेगा चुकि किडिनी एक ही है अगर इसमें आपको कोई गरवडी का गुंजाइस हो तो एक इसको याद रख लीज और किडिने को ताकत देता है और यह जो नेफरोंस हमने कहा तो यह पत्री कहीं बाहर से नहीं आके यही नेफरोंस में सट के जम जाता है जो बाद में धिरे धिरे हुआ करा हो करके एक पत्री का रूप ले लेता है ठीक है तो चलिए एक चीज़ सीरम एंजी इसमें एक दा वाल दाई किड्नी के छेत्र में अगर आपको दर्द है तो केनवीस इंडिका ये इसके छेत्रिये दर्द को केनवीस इंडिका और लेकोपोडिया ये दोनों इसके दर्द को किलियर करेगा केनवीस इंडिका माने होता है भांग गाजा जैसा उसको उप्योग कीजिए भयानिकों ने साइन्टिस्टों ने इसको बरबरीस है पहार में लोहा मारी है पथल में जो चोट लगी उसमें जो पानी रिसेगा उससे जो लसा बनेगा वह बरबरीस बलगरीस है है ये भांग और गया जंगल में होतार जिसका लोग मिश्यूस भी करता लेकिं उसी से बनाया गया यह दवाई सिंडिक्म है डाएं कीड़ने के लिए बाय के लिए नहीं लाइक पोडियूम दाएं कीड़ने के लिए नहीं दाय दो तीन चार प्रिसाप प्रोब्ल bought इतनी बात मैं आज आपको बता पाया हूं आने वाले दिन में एक चीज और मैं आप लोगों से आग्रह कर देना चाहूंगा अभी गुगल का जवाना है और गुगल तमाम दुनिया की बातों को आप प्रस्ण केजिवा जवाब देगा किसी दवाई पर संका हो उस दवाई को पूछिए आप गुगल से फुल डिस्क्रिप्शन देगा एफ्स डॉनलोड कर लिए रेपेटरी को पढ़िए यह जितनी हमने बात बताई है उतना है लेकिन यह दा है और और चीज की दवाई है बरबड़ी से लेकिन पथली की भी दवाई है तो इसका में फंसान नताव बाएं के लिए इसी शब्दों के साथ थोरी सी मैं अंत करूं